हेलो फ्रेंड्स, जून मंथ के प्रीलिम्स क्विज के डिस्कशन में आपका स्वागत है। तो हम बाकी बचे हुए जो फर्स्ट पार्ट को हमने डिस्कस कर लिया है, अगर हम बात करें सेकंड पार्ट की तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो 21 क्वेश्चन है वो अबाउट द इंडिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट है उसके रिलेटेड है। तो उसके अंदर फ्रेंड्स पूछा है कि जो comprehensive economic partnership agreement sign हुआ है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। हाँ फ्रेंड्स, 2022 के अंदर, 2022 के अंदर इंडिया एंड यूएई ने ये एग्रीमेंट साइन किया है, कम्प्रीहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। और इसके अंदर इन्होंने प्रॉमिस किया है कि बायलेटरल जो ट्रेड है उसको 100 बिलियन तक लेके जाना है, 100 बिलियन डॉलर तक लेके जाना है बायलेटरल ट्रेड को विद इन द 5 ईयर्स के अंदर में। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन, ये ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। अगर इसके बात करें कि both are part of the I two U two group, अगर I two U two group की बात करें तो जो रिसेंटली अभी फॉर्म हुआ है India, Israel, USA and UAE इसके पार्ट हैं, तो ये option C is the correct answer. इसके अलावा अगर फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो यूएई की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो इंडियंस हैं वो लार्जेस्ट माइनॉरिटी ग्रुप में हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट में, क्योंकि बिकॉज बहुत सारे लोग वहाँ पे काम करने के लिए वहाँ पे जाते हैं। और एक यही रीज़न है कि जो रेमिटेंस है वो भी इंडिया को बहुत ज़्यादा जो रिसीव होता है, जो भी रेमिटेंस इंडिया को रिसीव होता है और तो वो यूएई से जो शेयर है वो काफ़ी हाई है उसका। अगर हम इंडिया के अगर रेमिटेंस की अगर बात करें तो जो वर्ल्ड बैंक एक रिपोर्ट पब्लिश करता है उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया जो रेमिटेंस जो रिसीव करता है वो 2.9% ऑफ जीडीपी है इंडिया का। 2.9% ऑफ जीडीपी इंडिया हाईएस्ट वर्ल्ड के अंदर रेमिटेंस रिसिप्ट करता है, हाईएस्ट इन द मनी के रूप में करता है। अगर जीडीपी के परसेंटेज की बात करें तो उसके अकॉर्डिंग तो इंडिया हाईएस्ट नहीं है, 2.9% इंडिया का हाईएस्ट है जीडीपी के अकॉर्डिंग। और अगर इसके अगर अलावा हम अगर बात करें तो रेमिटेंस जो इंडिया का है वो हायर या more stable than the FDI है। इंडिया से इंडिया में जितना भी एफडीआई आता है उससे ज़्यादा है। और अगर इसके फ्लक्चुएशन की अगर बात करें तो फॉरेन जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट जो लोग 9% से कम किसी भी कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो उससे कम फ्लक्चुएटिंग है जो इंडिया का जो रेमिटेंस है। तो 2.9% ऑफ इंडिया का जीडीपी इंडिया रेमिटेंस स्कोर कर, सिक्योर करता है, बाहर से रिसीव करता है। तो यूएई का उसमें शेयर काफ़ी अच्छा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सी आंसर इसका हुआ। Let's move to the next question. Next question is about the Baltic Sea के बारे में पूछा है। तो बाल्टिक सी के इसके अंदर नाइबर कंट्रीज इन्होंने पूछा है कि कौन से कंट्रीज को बॉर्डर करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम इसकी बात करें तो इसके अंदर 8 तो यूरो यूरोप के कंट्रीज हैं, यूरोपियन यूनियन के, और एक इसके अंदर रसिया है। तो अगर हम 8 यूरोप यूरोपियन यूनियन के अगर कंट्रीज़ की अगर हम बात करें तो उसके अंदर फ्रेंड्स 3 तो हैं फिनलैंड, स्वीडन, Finland, Sweden and Denmark. इसके अलावा अगर हम बात करें three countries like the Estonia, Latvia, Estonia, Latvia and Lithuania. इसके अलावा जर्मनी और पोलैंड हैं। अगर आपको जर्मनी और पोलैंड को याद करना है तो कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम में जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर ऊपर अटैक किया था, उसी की वजह से सेकेंड वर्ल्ड वॉर का स्टार्ट हुआ था। इसके अलावा अगर बात करें तो रशिया है। तो friends these are the eight countries. तो इसके अंदर अगर बात करें चेक रिपब्लिक इसका पार्ट नहीं है, तो अगर आप इस क्वेश्चन को एलिमिनेट करते हैं तो C is the right answer. एक बार दोबारा से इसके कंट्रीज़ को देखेंगे, Finland, Sweden, Denmark, Estonia, Lithuania and Latvia, Germany, Poland and Russia. So ये आठ कंट्री हैं जो बाल्टिक सी को बॉर्डर करते हैं। So C is the right answer. Let's move to the next question friends. Next question is about the bisphenol A से रिलेटेड है। ये प्रीलिम्स टू 2021 के अंदर भी इस क्वेश्चन से रिलेटेड एक, इस टॉपिक से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था। अगर हम बिस्फेनॉल ए की बात करें, अभी इसको बैन किया जा रहा है। अगर हम बात करें बिस्फेनॉल बी पी ए जो इसको बोलते हैं, अगर हम इसकी बात करें तो अगर हम देखें कि जो बच्चों की जो प्लास्टिक की बोतल होती है, बोतल का जो स्पेशल जो ढक्कन होता है ऊपर वाला जो कैप होता है, तो ये सब इसी से क्रिएट किया जाता है। तो अभी जो प्लास्टिक को बैन करने से रिलेटेड जो मूवमेंट्स चल रहे हैं उसी से रिलेटेड है। तो केमिकल है ये जिसको यूज किया जाता है प्लास्टिक के अंदर में। तो B is the right answer friends. इससे रिलेटेड प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन आया था 2021 में, तो आप उस क्वेश्चन को एक बार देखना फ्रेंड्स। लेट्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें प्रोकार्योटिक सेल के बारे में पूछा गया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको आपने साइंस को बेसिकली अगर बुक्स आपने रीड की होंगी तो आपको इसके बारे में पता होगा कि इसकी साइज़ ऑलमोस्टली स्मॉल होती है। अगर इसके बात करें कि न्यूक्लियस एब्सेंट होता है सेल के अंदर, तो सी इसका राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स अगर आपने साइंस को रीड नहीं किया तो आप रीड करना, because nine to ten question जो प्रीलिम्स में बेसिकली जिसमें चार से पाँच क्वेश्चन जो बेसिक साइंस से क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये तो एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसके बारे में कुछ बता नहीं सकते। प्रोकार्योटिक सेल के बारे में आप रीड करना बेसिक बुक्स से, इनके बारे में एक कंपैरिजन प्रोकार्योटिक यूकैरियोटिक सेल के बीच में जो डिफरेंस है उसके बारे में एक बार पता करना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि world transition world energy transition outlook, अगर हम ये जो रिपोर्ट है इसकी बात करें तो इस रिपोर्ट को कौन पब्लिश करता है। अगर हम इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की अगर बात करें तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी 1973 के अंदर इस्टेब्लिशमेंट में आया था और ये पार्ट है ओईसीडी ग्रुप का।
जो पे, पेरिस के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की अगर हम बात करें तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस तो 2015 के अंदर एग्जिस्टेंस में आया था फ्रेंड्स, जो कॉप 21 थी, conference of parties U N F triple C की, तो उसके टाइम में इंडिया और फ्रांस ने मिलके इसको इस्टेब्लिश किया था। और स्टार्टिंग में जो इसकी मेंबरशिप थी जो रखी थी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉन के बीच फुल्ली या पार्शली जो कंट्रीज हैं उन्हीं को इसका मेंबर बनाया गया था। प्रेजेंटली तो ओपन फॉर ऑल है। अगर हम बात करें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम आपको पता होगा 1971 में ये एस्टेब्लिशमेंट में आया था और हर साल यहाँ पे इसका एक समिट होता है जो जनवरी के अंदर होता है, जिसको डावोस समिट भी बोला जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो सी है, international renewable energy agency. International renewable energy agency की अगर हम फ्रेंड्स हम बात करें, I R E N A के नाम इसको लिखा जाता है ऐसे। अगर हम इसकी बात करें तो ये 2009 के अंदर बोन जो एक जर्मनी का शहर है वहाँ पे इसको फाउंड किया गया था और इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। अगर इसके हेडक्वार्टर की अगर हम बात करें तो अबू धाबी जो एक जगह है यूएई के अंदर में, अबू धाबी के अंदर इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है। इसके अलावा फ्रेंड्स आप कमेंट सेक्शन के अंदर ये बताना कि जो बोन है, एक बोन कन्वेंशन नाम से भी एक कन्वेंशन है जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, तो आप बताना कि बोन कन्वेंशन किस चीज़ से रिलेटेड है, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ये चीज़ बताना। तो world energy outlook transition outlook की अगर बात करें तो ये इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी इसको पब्लिश करती है। अगर इसके अलावा अगर हम फ्रेंड्स अगर बात करें तो इस रिपोर्ट के अंदर बेसिकली बताया गया है कि नेट जीरो एमिशन का जो इंडिया टारगेट है 2030 तक या मिड सेंचुरी तक जो टारगेट है net zero emission, net zero emission का, तो उसको हम अचीव करने की तरफ जा रहे हैं कि नहीं जा रहे, डीकार्बनाइजेशन को हम कितना अचीव कर रहे हैं, तो इन सब चीज़ों से रिलेटेड इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया है। वर्ल्ड एनर्जी ट्रांजिशन आउटलुक जिसको रिपोर्ट को पब्लिश करता है इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी, जिसको 2009 में फॉर्म किया गया बोन जर्मनी के अंदर और अबू धाबी में इसका हेडक्वार्टर है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पेंटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसमें पेंटिंग और स्टेट से मैच कराया है। अगर हम वर्ली पेंटिंग की अगर बात करें तो वर्ली गुजरात और महाराष्ट्र का जो बॉर्डर है, अगर हम बात करें दिस इज़ महाराष्ट्र और अगर हम गुजरात की बात करें तो ये जो बॉर्डर वाला एरिया है, इस एरिया के अंदर इस पेंटिंग को एक्चुअली में बनाया जाता है। फड़ पेंटिंग, फड़ पेंटिंग राजस्थान के अंदर सदर्न राजस्थान जो भीलवाड़ा वाला एरिया है राजस्थान का, वहाँ पे इस पे, पेंटिंग को बनाया जाता है। अगर हम बात करें कलमकारी पेंटिंग की तो कमला देवी चट्टोपाध्याय जो हमारे एक फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम एक काफ़ी नेम था उनका, उन्होंने देश की आज़ादी में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान दिया था। तो कमला देवी चट्टोपाध्याय ने इस पेंटिंग को काफ़ी पॉपुलराइज किया था, जो आंध्र प्रदेश के अंदर बनाया जाता है। अगर हम कलमकारी पेंटिंग की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो कलमकारी पेंटिंग बेसिकली टू टाइप की, दो तरीके से इनको बनाया जाता है। एक तो होता है श्री काल हस्ती, श्री काल हस्ती, और सेकंड टाइप इज़ द मछलीपट्टनम। तो मछलीपट्टनम और श्री कालहस्ती इसमें है। अगर हम मछलीपट्टनम की बात करें तो ये हैंडमेड पेंटिंग है, जिसके द्वारा हाथ के जो ब्लॉक्स जो बने होते हैं उनके द्वारा इस पेंटिंग को बनाया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें श्री कालहस्ती, तो इसमें हिंदू जो रिलीजियस जो भी फिगर्स हैं या जो रिलीजियस जो पर्सन भगवान हैं हिंदू धर्म से रिलेटेड, उनसे रिलेटेड इस पेंटिंग को बनाया जाता है। So C is the right answer. तीनों तीनों जो पेयर्स हैं वो करेक्टली मैच हैं। इसके अलावा इसके अलावा अगर हम फ्रेंड्स अगर हम बात करें, एक पेंटिंग और है जिसको गुजरात और मध्य प्रदेश बॉर्डर के ऊपर बनाया जाता है, तो आप उस पेंटिंग के बारे में कमेंट सेक्शन के ऊपर बताना। और इन सब पेंटिंग्स को हम अभी जो एनसीईआरटी सीरीज चल रही है उसके अंदर हम इन सभी को कवर करेंगे जब पेंटिंग वाला जब चैप्टर आएगा जब। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है सी है, तीनों करेक्टली मैच है। Next question is about the Ramsay Hunt syndrome की बात करें तो ये इस अभी रिसेंटली जो एक यूएसए के एक, सिंग, एक सिंगर हैं, उनको अभी ये रिसेंटली ये सिंड्रोम से सफ़र कर रहे हैं, तो इसके बारे में ये न्यूज़ में था। अगर हम बात करें फर्स्ट टॉपिक की तो ये रेयर न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ बोला है जो एक वायरस से होता है, नॉन कंटीजियस है। अगर एक ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन इसका नॉट पॉसिबल है। एंड इसके सिम्टम्स की रेड रैश हो जाएगा, blisters in and around the ear, hearing का लॉस भी हो जाता है। पर ये हियरिंग का लॉस अगर बात करें तो टेम्परेरी बेसिस पे होता है फ्रेंड्स। इसमें हियरिंग का लॉस ऐसे नहीं है कि परमानेंटली हियरिंग लॉस हो जाता है, टेम्परेरी बेसिस पे होता है। तो C D is the correct answer friends, all three statements are the correct. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं friends. Next question is about the Lake Sawa. ये रिसेंटली एक कंट्री के अंदर है, जो अगर हम बात करें इराक जो कंट्री है उसके अंदर अभी ये जो लेक है रिसेंटली ड्राई हो गया था, तो उसी उसी से रिलेटेड ये न्यूज़ में था। और फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि इस साल भी प्रीलिम्स के अंदर एक क्वेश्चन पूछ लिया गया था कि अफ्रीका के अंदर कौन सी जो लेक थी जो ड्राई हो गई थी। तो इसी से रिलेटेड आपको ऐसे लेक्स के बारे में पता होना चाहिए कि यूपीएससी यूपीएससी कभी भी कोई भी साल किसी भी तरह से कोई क्वेश्चन पूछ सकता है अगर कोई टॉपिक न्यूज़ के अंदर है तो Iraq is the correct answer है इसका। अगर इस लेक की अगर हम बात करें फ्रेंड तो बगदाद जो इराक की कैपिटल है उसके सदर्न में ये लेक लोकेटेड है और रिसेंटली ये ड्राई होने की वजह से न्यूज़ के अंदर थी। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Next question is about the कि इसमें थर्ड एंग्लो मैसूर वार के बारे में बोला गया है कि third Anglo Mysore war actually में जो लड़ाई जो लड़ी गई थी वो किन दो लोगों के बीच में लड़ी गई थी। अगर हम बात करें फ्रेंड्स एंग्लो मैसूर की अगर हम बात करें तो मैसूर जो प्रेजेंटली कर्नाटका है वहाँ पे लोकेटेड है और मैसूर जो किंगडम है उसके एक वेरी फेमस किंग थे हैदर अली। हैदर अली के ही बेटे थे टीपू सुल्तान। तो हैदर अली के बेटे ने ही मतलब जो टीपू सुल्तान है टाइगर ऑफ मैसूर और ब्रिटिश के बीच में थर्ड एंग्लो ब्रिटिश वॉर का वॉर हुआ था। अगर हम बात करें वॉर के बारे में तो वो इसके अंदर टीपू सुल्तान को डिफीट मिली थी, तो इस वजह से वहाँ पे टीपू सुल्तान ने treaty of Srirangapatnam, treaty of Srirangapatnam है जो कैपिटल भी थी मैसूर किंगडम की, तो श्रीरंगपट्टनम की कैपिटल ट्रीटी श्रीरंगपट्टनम की जो ट्रीटी थी वो टीपू सुल्तान ने यहाँ पे साइन की थी ब्रिटिश के साथ में। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें इसके अंदर बताया गया है कि हैदर अली एंड ब्रिटिश, तो Hyder Ali was the part of the first two battles, first Anglo Mysore war and second Anglo Mysore war. इसके अलावा अगर हम बात करें निजाम और मराठा, निजाम और मराठा इस वॉर के सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर के टाइम में ब्रिटिश के साथ अलायंस करके लड़े थे। इसके बाद करें रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला, तो ये बैटल ऑफ प्लासी जो एटीन सॉरी सेवनटीन फिफ्टी सेवन के टाइम में जो बैटल ऑफ प्लासी हुई थी उस टाइम की ये बैटल है। So C is the correct answer friends, Tipu Sultan and the British. अगर हम बात करें टीपू सुल्तान की, तो टीपू सुल्तान जिनको टाइगर ऑफ मैसूर बोला जाता है, जिन्होंने अपनी जो आर्मी थी जो फ्रेंच लाइन के ऊपर उन्होंने डेवलप की थी। इसके अलावा उन्होंने ट्री ऑफ लिबर्टी को प्लांट किया था श्रीरंगपट्टनम से। फ्रेंच के साथ इनके काफ़ी अच्छे रिलेशन थे। इसके अलावा ये ही बात ब्रिटिश पीपल्स को पसंद नहीं थी। एंड एक और रीज़न है फ्रेंड्स, इन्होंने मतलब ब्रिटिश लोगों ने जब इंडिया पे जब भी इंडिया को जब कंसोलिडेट करने की कोशिश की तो उन्होंने जो भी बिग पावर्स, जैसे स्टार्टिंग में उन्होंने बंगाल को टेक ओवर किया, फिर मैसूर को टेक ओवर किया, निज़ाम को टेक ओवर किया, इसके अलावा फिर मराठाज को टेक ओवर किया और इंडिया को फिर कंट्रोली सेंट्रली एक एडमिनिस्ट्रेट करने के लिए एक यूनाइट, एक सिंगल यूनाइट किया इंडिया को और उसकी, उसके ऊपर रूल किया। तो ऐसे जो बिग पावर्स थी उनको ब्रिटिश ने इसी तरीके से धीरे धीरे करके सब्जुगेट किया। So C is the correct answer. So friends next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल जो डिपार्टमेंट है जो 1875 में एक्चुअली में एस्टेब्लिश हुआ था, तो उससे रिलेटेड पूछा है कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है, तो ministry of earth science is the correct answer friends. इसके अलावा फ्रेंड्स आप आईएमडी के बारे में आपको पता होना चाहिए कि आईएमडी मेट्रोलॉजिकल, सिस्मोलॉजिकल जो भी इवेंट्स होते हैं उनके बारे में जानकारी देता है कि बारिश कब होगी, वेदर फोरकास्ट क्या रहेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें सिस्मोलॉजी लाइक द अर्थक्वेक और इन सबसे रिलेटेड भी जानकारी आईएमडी देता है। आईएमडी के अगर हेडक्वार्टर की अगर हम बात करें तो हेडक्वार्टर इनका दिल्ली के अंदर लोकेटेड है। और इसके अगर रीजनल हेड हेडक्वार्टर्स की अगर हम बात करें फ्रेंड्स तो रीजनल हेडक्वार्टर्स इसके पुणे में, शिमला में, देश के काफ़ी हिस्सों में लोकेटेड हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर फ्रेंड्स पूछा गया है कि ये, ये कोई एक्ट है, इसने अबोलिश किया था ट्रेड, जो ट्रेड की मोनोपोली थी जो कंपनी की, उन उससे रिलेटेड इसमें बताया गया है। इसके अलावा अगर जो ट्रेड की मोनोपोली को जो अबोलिश किया जिसमें कुछ एक्सेप्शन था कि चाय, जो टी एन चाइना जो एरिया है चाय के अंदर में और चाइना के अंदर में इसे इसके अंदर ट्रेड मोनोपोली को कंटिन्यू रखा गया। तो 1833 इसका राइट आंसर है। 1813 के एक्ट की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, 1813 के अंदर ही जो क्रिश्चियन मिशनरीज हैं उनको अलाउ किया गया इंडिया के अंदर for the purpose of education. Basically purpose education का नहीं था, बेसिक पर्पज अगर हम बात करें तो इंडिया में उस टाइम में जो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट चल रहे थे, तो उसी वजह से जो कुछ एजुकेटेड इंडियंस जो जिनको काफ़ी ज़्यादा जो सोशल एविल्स जो हिंदू रिलीजन के टाइम में दिखाई दे रही थी, तो उसी टाइम में ब्रिटिश पीपल्स को लगा कि due to Christian missionaries they people can attract toward the Christianity, तो इस वजह से उन्होंने क्रिश्चियन मिशनरीज को अलाउ किया था। अगर आपको थोड़ी बहुत भी जानकारी हो मॉडर्न हिस्ट्री के रिलेटेड, तो उसी टाइम में इंडिया में काफ़ी ज़्यादा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का भी इस्टेब्लिशमेंट में आया था। एटीन थर्टीन, 1813 एक्ट के थ्रू एजुकेशन के लिए भी प्रॉमिस किया गया था। बाद में वो जो फंड के लिए जो प्रॉमिस किया गया था कि इतना पैसा फंड के लिए एजुकेशन के पर्पज़ से डिलीवर किया जाएगा, तो उसको बाद तक डिलीवर नहीं किया गया। तो फ्रेंड्स आप इन सभी के बारे में बात करना। रेगुलेटिंग एक्ट अगर 1773 की बात करें तो ये पहला रेगुलेटिंग एक्ट था जिसके थ्रू ब्रिटिश ने कंपनी की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करने की कोशिश की थी। 1858 एक्ट की अगर हम बात करें तो आ, जब आज़ादी का पहला, पहला जो स्वतंत्रता संग्राम था उसके बाद में ये आया था। और उसके बाद में अगर हम बात करें 1853 के थ्रू जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे उसके जो डेजिग्नेशन को चेंज करके वाइसरॉय कर दिया गया था। और कंपनी ने कंटिन्यू जो क्राउन ने जो कंपनी की एक्टिविटीज़ को कम्प्लीटली कंट्रोल कर लिया था। अगर हम 1853 के करें, अगर हम बात करें तो इसके अंदर मिनी पार्लियामेंट टाइप का कॉन्सेप्ट था, pure legislative and executive functions यहाँ इस्टेब्लिश हुए थे। तो 1833 is the right answer friends, जो आपको पता होना चाहिए। इस, इसके अंदर चाय और चाइना को छोड़ के कंपनी की जो मोनोपोली थी उसको अबोलिश कर दिया था ट्रेड के अंदर में। तो friends let's move to the next question. Next question is about the DGFT. DGFT से रिलेटेड क्वेश्चन है, director general of foreign trade. अगर हम बात करें तो ministry of commerce and industry के अंदर आता है। अभी जो इंडिया का रिसेंटली जो वीट का बैन किया गया था कि इंडिया एक्सपोर्ट नहीं करेगा वीट को, गेहूं को, तो उसी से रिलेटेड ये न्यूज़ के अंदर था। तो डीजीएफटी के पास जो पावर होती है, director general of foreign trade के पास पावर होती है कि वो कोई भी जो इंडिया का जो गुड्स है उसको एक्सपोर्ट करना है या नहीं करना है उससे रिलेटेड इसको पावर है। तो मिनिस्टर, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री के अंदर में ये एक बॉडी है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो इसके अंदर बताया गया है कि इंडिया जो है among the top three wheat producer country, बिल्कुल सही बात है, सेकंड नंबर पे आता है। अगर हम फर्स्ट की बात करें तो first is China, second is India and third is Russia. Friends India is only part of the producer countries, not the export countries. अगर हम एक्सपोर्ट ओरिएंटेशन की अगर हम बात करें तो एक्सपोर्ट ओरिएंटेशन से रसिया है हाईएस्ट नंबर पे, फर्स्ट नंबर पे, second is USA and third is Canada. अगर हम फ्रेंड्स अगर हम बात करें इंडिया यहाँ पे सेकंड हाईएस्ट प्रोड्यूसर है, बट फिर भी एक्सपोर्ट में नहीं है टॉप थ्री में। उसका रीज़न क्या है? क्योंकि इंडिया के अंदर वीट जो एक जो कंजप्शन के अंदर, डोमेस्टिक कंजप्शन के अंदर ही काफ़ी ज़्यादा चला जाता है, तो इस वजह से ये रीज़न है। अगर हम बात करें सेकंड स्टेटमेंट की, सेकंड स्टेटमेंट बोला है कि जो एरिया है कल्टीवेशन के अंदर वीट के अंदर में जो हाईएस्ट है, अगर हम हाईएस्ट की बात करें तो हाईएस्ट फ्रेंड्स राइस है जो हाईएस्ट है, उसके बाद में वीट का आता है, उसके बाद में वीट आता है। और इंडिया में वीट का अगर सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है उत्तर प्रदेश से होता है। तो friends one is the correct answer, only A is the correct answer, only one है इसके अंदर में। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में पूछा गया है कि state of global climate report है, इसको कौन पब्लिश करता है। अगर हम फ्रेंड्स अगर हम बात करें राइट आंसर की तो W M O world meteorological organisation इसका राइट आंसर है। अगर हम फ्रेंड्स डब्ल्यू एम ओ की अगर हम बात करें तो एटीन फिफ्टी, नाइनटीन फिफ्टी के टाइम में ये एग्जिस्टेंस में आया और यूएन की स्पेशल बॉडी थी। अगर हम इसकी प्रीवियस जर्नी की अगर हम बात करें तो एटीन सेवेंटी थ्री में एक कांग्रेस एक कन्वेंशन हुआ था, नॉन गवर्नमेंटल एक ऑर्गेनाइजेशन था, इंटरनेशनल मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन आईएमओ। और आईएमओ की वजह से वियना के अंदर जो इंटरनेशनल मीटियोरोलॉजिकल कांग्रेस हुई वहाँ से आईएमओ का एस्टेब्लिशमेंट में आया, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन था, उसी को लेटर फेज में चेंज कर दिया गया डब्ल्यूएमओ के रूप में, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, जो यूएन की एक स्पेशल बॉडी है। अगर हम इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, Geneva Switzerland, Geneva Switzerland, Geneva Switzerland के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। तो डब्ल्यू एम ओ इस रिपोर्ट को पब्लिश करता है, state of global climate report को। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम बात करें U N F triple C जो नाइनटीन नाइन्टी टू में अर्थ समिट हुआ, तो अर्थ समिट के तीन जो स्पेशल जो अर्थ समिट के थ्री स्पेशल चाइल्ड्स की अगर बात करें तो U N F triple C, U N F triple C, U N F triple C, C B D convention of biological diversity और U N C C D desertification. So ये तीन इसके स्पेशल चाइल्ड हैं। तो U N F triple C इसी, इसी का एक स्पेशल ऑर्गन है जो क्लाइमेट चेंज को देखता है, जिसकी सबमिट्स हो हर ईयर पे या एवरी टू ईयर पे होती हैं। अगर हम बात करें इसी की जो सबमिट है कोप ट्वेंटी वन जो पेरिस के अंदर हुई, और COP twenty one Kyoto protocol भी इसी से रिलेटेड है। सो अगर हम पेरिस की सबमिट की बात करें जहाँ से इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो एग्जिस्टेंस में आया। इसके अलावा अगर हम फ्रेंड्स बात करें डब्ल्यू टी ओ की, डब्ल्यू टी ओ की बात करें तो डब्ल्यू टी ओ का जो एग्जिस्टेंस है 1995 के अंदर आया था फ्रेंड्स। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। इससे पहले यहाँ पे उरुग्वे राउंड ऑफ कॉन्फ्रेंस चले थे जो कंटिन्यू एट, एट या टेन ईयर तक कंटिन्यू रहे थे। उसके बाद में नए एस्टेब्लिशमेंट में आया डब्ल्यू टी ओ। अभी डब्ल्यू टी ओ की मिनिस्टेरियल कॉन्फ्रेंस हुई है रिसेंटली, जिसमें फिशरीज से रिलेटेड एक डिसीजन लिया गया है। अगर हम आई एम एफ की बात करें तो I M F is the part of the Bretton Wood जो ट्विंस है, world bank and I M F. जब after the world war second जो I M F and Bretton Wood में एक कॉन्फ्रेंस हुई, तो ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के ब्रेटन वुड के जो ट्विंस के रूप में जाना जाता है आई एम एफ को, और अगर बात करें तो वर्ल्ड बैंक को। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन का अगर राइट आंसर की बात करें तो डब्ल्यू एम ओ इसका सही जवाब है, state of global climate report का। Friends next question is about the GST council. क्या जीएसटी काउंसिल एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है? बिल्कुल फ्रेंड्स, जीएसटी काउंसिल एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। टू टू सेवेंटी नाइन ए के थ्रू इसको एस्टेब्लिशमेंट में किया गया है। अगर हम बात करें रिकमेंडेशन जीएसटी काउंसिल की जो बाइंडिंग है पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर, रिसेंटली अगर फ्रेंड्स आपने रीड किया होगा न्यूज़पेपर्स में तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है जो रिकमेंडेशंस हैं जीएसटी काउंसिल की वो बाइंडिंग नहीं है जो पार्लियामेंट है या स्टेट लेजिस्लेचर के ऊपर में। तो A is the right answer. तो फ्रेंड्स आज का डिस्कशन यहीं तक रखते हैं, बाकी क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो आप इन क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कीजिए और इनको अच्छे से आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन कीजिए। Thank you, thank you very much.